Hi friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है सुनील और आज मैं आपको बताऊंगा कि Computer Graphics का सब्जेक्ट कैसा होता है और ये हार्ड सब्जेक्ट है या इजी सब्जेक्ट है, तो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और ये Core 10 पे आता है BSc Computer Science पे, तो बताऊंगा पूरा का पूरा ओवरऑल कि आपको Computer Graphics वाला जो सब्जेक्ट है वो कैसा रहेगा आपके लिए। ओके, अगर आप सिर्फ सेमेस्टर क्लियर करने के लिए चाहते हो तो भाई थोड़ा सा इसमें कैसे पढ़ना चाहिए, और अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं इस वाले पेपर पे तो कैसे पढ़ना चाहिए। फिलहाल के लिए मैं जब एग्ज़ाम दिया था तो मेरा ठीक ठाक सा मार्क आया था, इतना भी हार्ड नहीं लगा मुझे क्योंकि मैंने प्रैक्टिस किया था इस वाले सब्जेक्ट का। और ये वाले सब्जेक्ट मुझे पहले से ही बता दिया गया था कि हार्ड होता है, तो मैं पहले से ही स्टार्टिंग से थोड़ा सा नोट बना के लिख के कर लिया था। ओके, तो इसलिए मुझे इजी हो गया था। और मैं अपना खुद का PDF नोट भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो Website थोड़ा सा मैं अभी अपडेट कर रहा हूँ। ओके, तो पिछले वीडियो में काफ़ी सारे कमेंट आए थे कि Website थोड़ा सा नहीं चल रहा, नोट्स डाउनलोड नहीं हो रहे और इनवैलिड दिखा रहा है। तो उस वाले प्रॉब्लम को मैं थोड़ा सा सॉल्व करने के लिए कुछ किया हूँ। ओके, तो उसको पहले से फिर से ऑर्गेनाइज करना पड़ा और काफ़ी सारी चीज़ें भी ऐड किया हूँ। जैसे कि ये वाले सेक्शन मोर पे जाओ तो आपको इधर क्लिक करना पड़ेगा मोर पे, और इधर एक सेक्शन खुलेगा और एक पेज खुलेगा e books, PDF notes, question bank. इधर कुछ भी अभी नहीं होगा, टेंशन ना लो, ये धीरे धीरे मैं अपडेट करूँगा। ओके, तो और मोर पे जाके नीचे डायरेक्ट जाओगे नीचे तो PDF नोट्स जो लिखा है इधर आपको PDF नोट्स मिलेंगे। और ये मेरे खुद के नोट्स होंगे। और जो ये ये वाला जो है do with me YouTube course PDF notes, तो ये मैं जो भी सी प्रोग्रामिंग और डी का जो कंटिन्यू चलेगा यूट्यूब पे उसी वाला का खुद का अपना जो लिखा हुआ नोट दूंगा। ओके, और ये तो मैं एमसीए स्टूडेंट के लिए बना रहा हूँ। और अभी BSc Computer Science के लिए बात करते हैं। BSc Computer Science पे कोर्स सब्जेक्ट का जो नोट है इधर अपलोड होंगे, इधर कुछ पिक्चर डालूंगा अच्छे से। तो ये देखो सारे सारे सब्जेक्ट का टॉपिक है, इस पर आप पर्टिकुलरली क्लिक करोगे तो आप एक गूगल ड्राइव के फोल्डर पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। उधर से आपको सी प्रोग्रामिंग का मतलब एक नोट नहीं, काफ़ी सारे नोट PDF मिला हो मतलब डालूंगा उधर, तो आपको जो भी आपको रिलेवेंट लगे उसको डाउनलोड करके आप रेफर कर सकते हो। ओके, तो फिलहाल के लिए इसको बंद करते हैं और आते हैं हमारे Computer Graphics के चैप्टर पे। तो ऑब्जेक्टिव्स क्या है इधर? ऑब्जेक्टिव्स मतलब आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए। To able to learn the course concept of Computer Graphics. देखो पहली बात तो बता दे रहा हूँ, Computer Graphics बीटेक जो I T C S C जो होते हैं उस पर होता है और उस पर अच्छे से होता है। और बीएससी पे क्या है ना, BSc Computer Graphics थोड़ा सा हार्ड हो गया अभी। Computer Graphics और कहीं पे नहीं है, एमसीए पे भी नहीं है। और बीएससी कंप्यूटर में Computer Graphics, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, BSc Computer Science में Computer Graphics है, मतलब इधर आपको सिर्फ दिखेगा कि यूनिट वन तो इतना हेडिंग है, इतने हेडिंग पे सारे हो जाएगा, पर है नहीं इधर। ये पूरा का पूरा एक यूनिट एक चैप्टर है पूरा का पूरा, मतलब एक यूनिट तीस चालीस पेज आसपास लगेगा। ओके, उतना अगर नोट बना के चलो तो, सही से नोट बना के चलो तो। तो to able to create effective programs for solving computer graphics problem, ये लैब वाला चीज़ हो गया। पर आपको सिर्फ बेसिक कंप्यूटर साइंस पे ज़्यादातर थ्योरी आता है, मैं आपको पहले से ही बता चुका हूँ। तो थ्योरी के लिए आप सिर्फ ओवरऑल देखो कि कंप्यूटर ग्राफिक्स एक्चुअली में सब्जेक्ट होता क्या है। और <coughs> इसको पहली बार बताऊँ तो एक कंप्यूटर ग्राफिक्स मतलब कंप्यूटर में जो भी चीज़ आप, आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं वो कैसे दिख रहे हैं, वो कैसे ड्रॉ हो रहे हैं। आप एक इधर एक मान लो पेंट या वर्ड फाइल पे कुछ भी चीज़ें रन हो रहा है, मतलब आप एक पिक्चर बना रहे हो, थ्री डी पेंट पे एक पिक्चर बना रहे हो, तो एक लाइन से आप लाइन ड्रॉ करोगे, कैसे हो रहा है। देखो इधर मैं सिलेक्ट कर कैसे ले रहा हूँ राइट पे, तो ये सिलेक्ट हो रहा है, एक ब्लू कलर का लाइन आ रहा है। तो कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, उसको समझने के लिए एक्चुअल में कंप्यूटर ग्राफिक्स वाला चीज़ वही है। ओके, मॉनिटर के ऊपर जो भी आउटपुट पे आपको दिख रहा है पिक्सल वाइज पिक्सल लेट होके, उस वाली चीज़ कंप्यूटर ग्राफिक्स बोलते हैं। पर थोड़ा सा रुक जाओ, हमको सिर्फ हिस्ट्री पे थोड़ा सा बैक जाना होगा कि पहले ज़माने पे जो कंप्यूटर था कैसे उधर ग्राफिक्स काम करता था। पहले पहले जो स्टार्टिंग से आया था hard copy devices graphics software क्या होते थे, तो उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। और जो आएगा जो एक आपको आप देखेंगे पुराने जो टीवी होते हैं तो और टेलीविज़न होते हैं बड़ा बड़ा सा होते हैं, पीछे से एक बड़ा सा लगा होगा, उधर से एक आएगा। अभी तो एलईडी टीवी आ गया है, उस वाले चीज़ें भी कुछ आपको दिखेंगे। तो डिस्प्ले डिवाइसेस के अंदर वो आएगा रास्टर स्कैन सिस्टम क्या होते हैं। ओके, तो आपको पढ़ना पड़ेगा कंप्यूटर ग्राफिक्स के यूनिट वन पे आपको थोड़े से हिस्ट्री के अंदर जाना पड़ेगा और जो कंप्यूटर ग्राफिक्स क्या होता है उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा। Overview of computer system, computer system का एक्चुअल में व्यू कैसा होता है कि कंप्यूटर ग्राफिक्स के अंदर जो भी कंपोनेंट्स यूज किया जाता है कंप्यूटर ग्राफिक्स को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या क्या चीज़ें उधर चाहिए। वीडियो डिस्प्ले डिवाइसेस ये एक लॉन्ग क्वेश्चन है। ओके, इधर लॉन्ग क्वेश्चन बहुत है, मतलब कंप्यूटर ग्राफिक्स में लॉन्ग क्वेश्चन बहुत है, आप देखने बैठ जाओ तो बहुत मिलेगा। पर मैं आपको एक मेरा खुद का लिखा हुआ नोट प्रोवाइड करूँगा तो उधर आपको मिल जाएगा। ओके, मैं अपने दोस्तों से भी काफ़ी नोट कलेक्ट किया था, तो अगर होगा तो उसको भी अपडेट कर दूंगा। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिलेगा, या नहीं तो वेबसाइट पे डायरेक्ट विजिट करो, हमेशा सही रहेगा। कितना मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे और लिंक दो, देखो वेबसाइट पे थोड़ा सा जाके PDF नोट पे आपको मिलेगा। ओके, तो ये जब वीडियो अपलोड होगा उसके बाद जस्ट ही नहीं मिलेगा, शायद मैं थोड़ा टाइम लूँगा क्योंकि मैं भी पढ़ रहा हूँ, मुझे टाइम थोड़ा सा फ्री मिलेगा तो मैं अपडेट कर दूंगा। और इनपुट डिवाइसेस क्या होते हैं, हार्ड कॉपी डिवाइसेस क्या होते हैं, ग्राफिक सॉफ्टवेयर कौन से कौन से होते हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इधर लॉन्ग क्वेश्चन में आपको पहले से स्टार्टिंग से ही आ जाएगा कि कंप्यूटर ग्राफिक्स का जो डिस्प्ले डिवाइसेस होते हैं दो टाइप्स का होते हैं, raster scan display, raster scan system एक होता है और एक कुछ होता है मुझे याद नहीं ठीक से उसका। तो ओवरव्यू ऑफ कंप्यूटर ग्राफिक्स क्या होता है, ओके, इधर से एक लॉन्ग क्वेश्चन आ जाएगा डिस्प्ले डिवाइसेस पे। और उसको एक चीज़ जैसे एक ट्रिगर बोलते हैं उधर एक आएगा और एक लाइट बीम पास होगा, उसी टाइप का जो डायग्राम होता है उस वही चीज़ लॉन्ग क्वेश्चन आता है। ओके, और भी आ सकते हैं बहुत सारे। इस पर कंटेंट देख के भाई मत जाना, कंटेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ें छुपे हैं, आपको हर कंटेंट को एक्सप्लोर करके पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो ये डिस्प्ले डिवाइसेस से लेके ये स्टार्टिंग से कहीं से एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, मैंने पहले बता दिया। और यूनिट टू पे graphics output primitives. Okay, primitives में क्या होते हैं? प्रिमिटिव्स मतलब हम जो भी चीज़ें लेकर के Computer Graphics को रिप्रेजेंट करेंगे। पहले तो हो गया Computer Graphics का इंट्रोडक्शन वाला पार्ट, ओके, और उसके बाद पढ़ेंगे Computer Graphics को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद पढ़ेंगे उसके बाद वाले यूनिट पे Computer Graphics पे जो भी रिप्रेजेंट करते हैं वो किस एल्गोरिथम से करते हैं, कैसे करते हैं, वो कैसे होता है। ओके, और एल्गोरिथम वाला चीज़ इधर भी थोड़ा थोड़ा सा है, पर एल्गोरिथम ज़्यादातर इधर ही है। ओके, तो ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होता है कि एक चीज़ बड़ा हो रहा है, एक सर्किल हो रहा है, एक सर्किल इतना छोटा सा है तो आ, मतलब आपको छोटा सा मिलेगा, उसको कैसे स्केल करते हो, जब आप जूम करते हो एक पिक्चर को तो जूम होता है, वो कैसे होता है, थ्री डी ग्राफिक्स क्या होते हैं, टू डी ग्राफिक्स क्या होते हैं। ओके, तो उसको पढ़े पढ़ना पड़ेगा आपको। ज्योमेट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन इसको बोलते हैं, टू डी पे है और थ्री डी पे है, ये दो टाइप्स है। जितना चीज़ आप इधर से लेके इधर तक टू डी पे पढ़ोगे उतना चीज़ फिर से इधर से लेके इधर तक आप थ्री डी पे पढ़ोगे। ओके, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है वो चीज़। और यूनिट फोर पे है टू डायमेंशनल व्यूइंग और introduction to viewing and clipping. तो क्लिपिंग एंड व्यूइंग जो चीज़ें होते हैं ये थियोरिटिकली कॉन्सेप्ट है और उसका प्रॉब्लमेटिक भी है, पर BSc computer science पे थियोरिटिकल ज़्यादातर आएगा। ये मान के चलो आप BSc computer science पढ़ रहे हो तो आपको थ्योरी पे ज़्यादा फोकस देना है और कोडिंग भी करते रहो यार, कोडिंग तो सी प्रोग्राम हमेशा करो, और पर थ्योरी तो सेमेस्टर पे सही से जाने के लिए आपको थ्योरी तो लेना ही पड़ेगा। ओके, तो इस पे व्यूइंग पाइपलाइन क्या होता है, क्लिपिंग वही तो जो होता है ये एक लॉन्ग क्वेश्चन हो सकता है, क्लिपिंग एल्गोरिथम से एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, और लाइन क्लिपिंग क्या होता है ये भी लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है, पॉलीगॉन क्लिपिंग उतना नहीं आता। और इधर पे एक होता है कलरिंग, कलरिंग वाला चीज़ शायद आ, हाँ इधर पे ही है, तो इधर नहीं लिखा है पर इसके अंदर ही आएगा। जो क्लिपिंग वाले चीज़ होते हैं ना, क्लिपिंग वही तो इसके अंदर ही आएगा कि आपको कैसे बनाना है। ये एल्गोरिथम सारे के सारे जो होते हैं, clipping algorithm, line clipping algorithm, polygon clipping, viewing pipeline क्या होते हैं, ये सारे के सारे लॉन्ग क्वेश्चन है। और तीन नंबर यूनिट से जो ज्योमेट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं, तो इधर से रुको बताता हूँ। ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ मैट्रिक्स क्या होते हैं, ये एक लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है। और स्केलिंग फैक्टर क्या होते हैं, इसके ऊपर इसका जो टाइप्स होते हैं वो भी लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है। शियर ट्रांसफॉर्मेशन क्या है उसके बारे में भी लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि हर एक एल्गोरिथम या हर एक डेफिनेशन के साथ साथ एक प्रॉब्लम जुड़ा हुआ रहता है मैट्रिक्स को रिलेटेड करके। ओके, तो रोटेशन क्या होते हैं, ट्रांसलेशन क्या होते हैं, ये अपने आप में लॉन्ग क्वेश्चन भी हो सकता है, और difference between rotation and translation, okay, इसको भी बता सकता है। तो अभी तक भी मुझे याद है कि ये कैसे ये ग्राफिक्स का सब्जेक्ट के अंदर अगर आपको कैसे बताना है मैं बता सकूँ तो मुझे नोट प्रॉपरली चाहिए। अभी तो PDF नहीं है अभी मेरे पास, तो कभी आपको अगर हो सके तो इसका कुछ ट्यूटोरियल टाइप का कुछ बनाएंगे और आपको बताऊंगा। ओके, तो इसका जो लॉन्ग क्वेश्चन होता है आप एक देख लेना जाके, तो रुको आपको दिखा देता हूँ लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। छोड़ो, आप जाके ये चैनल पे जाके देख लो प्रीवियस ईयर लॉन्ग क्वेश्चन या प्रीवियस ईयर एग्जाम क्वेश्चन, तो Computer Graphics का भी आपको मिल जाएगा। उधर पे जितना है उसको थोड़े से प्रैक्टिस कर लो और इसका लॉन्ग क्वेश्चन में एक अपडेट कर दूंगा। ओके, इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन जो प्लेलिस्ट चल रहा है उधर पे कभी ट्राई करूंगा उधर पे लिख के अच्छे से बताने की। तो Computer Graphics पे शायद मैं आपको नहीं समझा पाऊँ कैसे ये इस पे जो इम्पोर्टेंट जो यूनिटी डिस्कशन जो करते हैं, जैसे सी प्रोग्रामिंग का किया था, कितने अच्छे से किया था, नेटवर्किंग का भी किया था और DBMS का भी किया था, पर इस पे बताऊँ क्या मुझे ठीक से भी समझ नहीं आता, क्योंकि इस वाले Computer Graphics जो बोलते हैं ना, इसका पहला heading viewing of graphics system, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होते हैं। सिर्फ दो यूनिट का नोट्स आपको दो आ, मतलब दो यूनिट का नोट्स एक पूरे का पूरे कॉपी ले जाएगा। ओके, एक सौ साठ पेज का एक पूरे के पूरे नोटबुक हो जाएगा दो का। तो ग्राफिक्स आउटपुट प्रिमिटिव जो होते हैं, किसको किसको लेके आप ग्राफिक्स को रिप्रेजेंट करोगे, जैसे पॉइंट, पॉइंट एंड लाइंस, मतलब एक डॉट को लेके एक डॉट मिला के तो बहुत सारे लाइन होते हैं ना, तो लाइन एक कैसे बनता है, डॉट को मिला के, तो पॉइंट को मिला के, उसके बारे में को पॉइंट को आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे कि हाँ मुझे इस जगह पे एक पॉइंट ड्रॉ होना चाहिए, एक लाइन ड्रॉ होना चाहिए, उसको बोलते हैं पॉइंट एंड लाइंस वाला एल्गोरिथम। एल्गोरिथम फॉर लाइन, एक लाइन ऐसे कर्व होगा। मैं जो ये वाला जो टूटी देखो इधर थोड़ा सा जूम करके आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो ये एक डी होता है, डी का लाइन ऐसे कर्व होके आता है। ये कैसे कर्व होगा, मतलब इसको कैसे रिप्रेजेंट करोगे आप? आप तो ऐसे बता दें कि हाँ डी हो गया, पर कंप्यूटर कैसे समझेगा कि ये डी होता है या इधर एक लाइन खींचना चाहिए। तो उस वाली चीज़ को बोलते हैं एल्गोरिथम फॉर लाइन। और सर्किल, सर्किल कैसे ड्रॉ होता है, and ellipse, ellipse generation, ellipse को कैसे जनरेट करोगे। Okay, filling area primitives, filling area, area को कैसे फिल करोगे। जैसे मैं एक इधर सिलेक्ट करके ऐसे कर रहा हूँ तो ब्लू कलर का पूरा का पूरा एक एरिया को सेट करके हो जा रहा है, कैसे ये फिल होता है। Okay, attribute of graphic primitives, point, line, curve attribute, fill area attribute, fill methods for area with irregular boundaries. Okay, तो एक थोड़ा सा तो कॉम्प्लिकेटेड है भाई, पर अगर मैं नोट पकड़ूं तो आपको सही से बता सकता हूं कि कैसे ये आपको कंप्लीट करना है एग्जाम पर्पज़ के लिए, और बताऊंगा ज़रूर कभी ना कभी। तो थोड़ा सा syllabus सिर्फ डिस्कशन करा था, इसलिए ये वाले वीडियो पे ज़्यादा कुछ नहीं बोल रहा हूँ। और जब पूरे के पूरे नोट हाथ में आएगा तो मैं आपको पूरे के पूरे बताऊंगा कि Computer Graphics क्या होता है। मेरे पास दो नोट है, मैंने खुद लिखा था, खुद बनाया था। ओके, मेरे टाइम पे मैं भी यूट्यूब से पढ़ा था, गूगल से पढ़ा था, सभी जगह से मिला के पढ़ा था। तो ट्राई करूंगा आपको उधर से समझाने की, और इसका नोट जो है मैं ज़रूर आपको प्रोवाइड करूंगा। थोड़ा सा मैंने आपको दिखाया कि PDF के हिसाब से Website पे मैं थोड़ा बहुत ही चीज़ें अपडेट कर रहा हूँ, थोड़ा सा वेट कर लो भाई। और इधर क्वेश्चन बैंक जो है इधर पे आपको मिलेगा प्रीवियस ईयर का जो भी सारे के सारे क्वेश्चंस, और अदर्स में मैं कुछ जो भी कुछ है, कुछ PDF वगैरह शेयर करना हो या कुछ शॉर्ट स्टडी मटेरियल हो वो शेयर करूँगा। ई बुक्स पे आपको मिलेगा जो PDF वगैरह बुक्स या ई बुक्स या जो भी बुक्स कैटेगरी की चीज़ें होती हैं वो ई बुक्स पे मिलेगा। PDF नोट्स पे नोट्स मिलेगा। क्वेश्चन बैंक पे आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन मिलेगा। कोई सा भी सब्जेक्ट सा हो, कहीं का भी हो, मैं अपडेट कर दूंगा। ओके, और अदर्स पे ट्राई करूंगा कि आपको कुछ जो मॉड्यूल्स होते हैं या कुछ भी मतलब जो भी कुछ शेयर करना हो तो वो अदर्स पे शेयर करूंगा। कोडिंग पे तो ये कोडिंग वाले चीज़ चलेगा, और कोर्सेज पे ये दो है, पर ये मैं दो अपडेट नहीं किया हूँ अभी तक, करूँगा बाद में। ओके, तो होम ये है, और क्या ये ब्लॉग्स, ब्लॉग्स आप चाहो तो पढ़ सकते हो, देख सकते हो थोड़ा सा क्या क्या मैंने लिखा है। और मैंने अकेले नहीं लिखा है, मेरे कुछ फ्रेंड्स भी एक टाइम था वो मुझे हेल्प कर रहे थे, अभी तो मैं फ़िलहाल के लिए अकेले सब कुछ संभाल रहा हूँ और वो भी लास्ट तक भी अकेले ही करूँगा। ओके, तो Computer Graphics का जो ये चीज़ होता है आपको थोड़ा सा दिखाऊँ, एक चीज़ बताऊँ तो write a program to implement Bresenham's line drawing algorithm. हाँ अभी याद आया, ब्रेसनहाम्स लाइन ड्राइंग एल्गोरिथम क्या है उसको बताओ डायग्राम के साथ, ये लॉन्ग क्वेश्चन आता है, मतलब आ सकता है। और mid point circle drawing algorithm क्या है, ये जितने भी एल्गोरिथम है देखो ये इधर लिखा नहीं है, सिर्फ algorithm for line and circle लिखा है, पर इस लाइन एंड सर्किल का जो एल्गोरिथम होता है, एल्गोरिथम नहीं लिखा होगा, एल्गोरिथम्स मतलब एस लगा है प्लूरल, तो इसके अंदर ब्रेसनहाम आता है और मिड पॉइंट आता है और सुदरलैंड लाइन क्लिपिंग एक एल्गोरिथम भी है। बहुत सारे एल्गोरिथम है, आपको सभी के सभी को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा और एग्जाम्पल के साथ लिखना पड़ेगा। ओके, तो प्रैक्टिस करना तो ज़रूरी है भाई। एक चीज़, ये एक सब्जेक्ट ऐसा है कि आपको मतलब पूरे के पूरे हिला के रख देगा। ओके, पर सही से पकड़ो या सही से जाओ तो निकल जाओगे इधर से। मेरा तो अच्छा मार्क्स आया था Computer Graphics में, तो मेरा विश है कि आपको भी अच्छे से Computer Graphics का सब्जेक्ट पेपर क्लियर हो जाए और आप भी सही मार्क्स फेच कर सकते हो। ओके, तो फिलहाल के लिए इतने पे वीडियो को रखते हैं और मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पे। और अगले वीडियो पे हम बात करेंगे कोर 11 के बारे में और डिस्कशन करेंगे वेब टेक्नोलॉजी क्या होते हैं, और आपको बताऊंगा सही से कि इस पे आपको क्या क्या पढ़ना पड़ता है और ये कब तक आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि वेब टेक्नोलॉजी मतलब वेब डेवलपमेंट, ये आपको लाइफ टाइम पढ़ना पड़ेगा। अगर पढ़ोगे तो हमेशा पढ़ोगे, क्योंकि इधर सभी चीज़ चेंज होते हैं। तो एग्जाम पर्पज के लिए मैं बताऊंगा हमेशा, और BSc computer science level पे जो भी होता है उतना चीज़ बताऊंगा। ओके, तो इतने के वीडियो को रखते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो नीचे लाइक कर देना और एक कमेंट भी करके जाना कि आपको कौन से सब्जेक्ट में कुछ डाउट है या नहीं। अगर मुझे टाइम थोड़ा सा मिलेगा तो मैं ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा। और इंस्टाग्राम पे भी आप विजिट कर सकते हो, फेसबुक पे विजिट कर सकते हो, अगर लिंक्डइन हो तो लिंक्डइन पे भी विजिट कर सकते हो। और पोर्टफोलियो पे जाके मेरे पे आप कमेंट कुछ कर सकते हो या कुछ क्वेश्चन या सवाल कुछ पूछ सकते हो। ओके, तो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.